आपकी वॉइस भी कुछ ऐसी आती है। इस वीडियो को देखने के बाद आपकी वॉइस ऐसे से
ऐसी होने वाली है only in five simple steps. So let's begin. So जो मेथड मैं तुम्हें आज बताने वाला हूँ लिटरली काफी सिंपल है एंड मैं तो उसे हमेशा से यूज करते आ ही रहा हूँ। एंड जैसे कि तुम देख सकते हो वॉइस ही वो मेन चीज थी जिससे क्रिटिक पर चालीस हजार से भी ज्यादा और algrow पर लगभग तीन लाख सब्सक्राइबर्स होने वाले हैं। इस मेथड का यूज PC से ही करता हूँ, बट अगर तुम्हारे पास PC नहीं है तो इसी वीडियो में मैं तुम्हें साथ साथ मोबाइल से एडिट करने वाला मेथड भी बता दूंगा। बट ऑडियो एडिट करने से पहले हमारे पास ऑडियो होनी भी तो चाहिए ना। एंड अगर तुम्हें एक अच्छी वॉइस चाहिए तो ऑडियो रिकॉर्ड करते टाइम तुम्हें भी दो तीन चीजों का ध्यान तो देना ही पड़ेगा। नंबर वन है, जहां तुम अपनी वॉइस रिकॉर्ड करते हो उस रूम में इको यानी गूंज नहीं होनी चाहिए। इसके लिए तुम एक सिंपल सा काम कर सकते हो, अपने रूम में ढेर सारे पर्दे, हो सके तो जमीन पर कार्पेट्स, कपड़े एंड बेसिकली ऐसी चीजें लगा सकते हो जो कि साउंड को रिफ्लेक्ट करने की जगह अब्जॉर्ब करती हैं। उतना मुश्किल काम नहीं है, बस वन टाइम करना ही पड़ेगा। ऐसे ही नंबर टू, वैसे तो हम बैकग्राउंड नॉइज को एडिट करके भी भगाने ही वाले हैं, बट जितना हो सके अगर हम फिजिकली भी नॉइज को कम रखते हैं बेस्ट वही रहेगा। इसके लिए एक ऐसा रूम ढूंढना जहाँ ट्रैफिक नॉइज कम से कम हो। ट्राई करना बिल्कुल रात को रिकॉर्ड करो या सुबह सुबह रिकॉर्ड करो जब सब सोए होते हैं एंड ट्रैफिक भी कम होता है। ऑल्सो कूलर वगैरह तो बंद कर ही देना, बाकी फैन वगैरह बंद करते हो तो बेटर रहेगा, बट पर्सनली तो मैं नहीं करता हूँ, उसका रीजन भी मैं तुम्हें इसी वीडियो में बता दूंगा। अब एनवायरनमेंट तो सेट हो गया है, माइक की डिटेल में कभी और बात करेंगे, अभी बस इतना समझ लो। तुम चाहे फोन से रिकॉर्ड करो या माइक से, एक ऐसा फोम जरूर ले लेना because like ये काफी सारी अनवांटेड साउंड्स को बड़े आराम से हटा देता है। साथ में जितना हो सके माइक के पास जाके रिकॉर्ड करना because इससे बेस्ट वॉइस तो रिकॉर्ड होगी ही, इसमें नॉइज भी कम से कम आएगी एंड इको भी कम से कम ही होने वाली है। अब जब तुम ये सब कर लोगे, अब बारी आएगी ऑडियो को रिकॉर्ड करने की एंड फाइनली उसको एडिट करने की। तो PC या मोबाइल तुम्हारे पास जो भी है उसे खोल लो एंड लेट्स बिगिन. हमारा सबसे पहला काम होगा नॉइज रिडक्शन। अब मैं तो PC में ऑडेसिटी का यूज करता हूँ, बाकी मैंने देखा था मोबाइल के लिए लेक्सिस ऑडियो एडिटर भी काफी सही है, तो तुम वो भी यूज कर सकते हो। फिलहाल मैंने तो PC में ऑडेसिटी खोल लिया है। अब मैं सिंपली यहाँ दो तीन लाइंस को रिकॉर्ड कर लेता हूँ। जैसे कि तुम देख सकते हो मैंने पार्ट थोड़ा सा गलत बोल दिया था, तो I delete this and जहाँ जहाँ पे गैप्स है मैं उन्हें भी गायब कर दूंगा। इसके बाद हमारी रॉ फाइल तो रेडी हो गई है, बट इसके शुरू में मैंने इंटेंशनली कुछ स्पेस छोड़ी है। इस स्पेस की हेल्प से ऑडेसिटी अपने आप पता कर लेगा कि उसे नॉर्मल ऑडियो में से कौन सी आवाजें रिमूव करनी है। तो सिंपली इस पार्ट को सेलेक्ट करके इफेक्ट्स में जाकर नॉइस रिडक्शन ऑप्शन पर क्लिक कर देना या simply click on get noise profile and done. अब हमें वो पार्ट सेलेक्ट करना है जिसमें से हम ये नॉइज हटाना चाहते हैं, तो मैं कंट्रोल प्लस ए दबाकर पूरी ऑडियो सेलेक्ट कर लूंगा and then again noise reduction में जाकर इस बार हमें स्टेप टू पूरा करना होगा। अब तुम अपने हिसाब से भी सेटिंग्स को आगे पीछे करके देख सकते हो कि तुम्हें कितनी ज्यादा या कम नॉइज को हटाना है। बट ये है, तुम जितना ज्यादा एडिटिंग के थ्रू नॉइज को हटाने की कोशिश करोगे, लाइक ज्यादा एग्रेसिव कर देते हो या इसको ज्यादा बार अप्लाई कर देते हो, तो उससे तुम्हारी जो एक्चुअल वॉइस है वो भी थोड़ा खराब होनी शुरू हो जाएगी। तो देख लेना कौन सी इफेक्ट बैठती है, बहुत ज्यादा नॉइज रिडक्शन मत करना। मैं पर्सनली हमेशा सिर्फ एक बार नॉइज रिडक्शन करता हूँ और इन सेटिंग्स के साथ करता हूँ। तो I directly click okay and voice editing का स्टेप वन डन हुआ।
अब होता क्या है, ऑडियो हमने कुछ वर्ड्स तो काफी तेज बोले थे, वहीं कुछ वर्ड्स थोड़े स्लो या मतलब उनकी वॉल्यूम कम रह जाती है। स्टेप टू में हम एग्जैक्टली इसी चीज को सॉल्व करने वाले हैं यूजिंग कंप्रेशन। अब क्योंकि मुझे इसकी बहुत ज्यादा नॉलेज नहीं है तो मैं फालतू बातें नहीं करूंगा, तुम आराम से ट्रायल एंड एरर करके देख सकते हो प्रीव्यू में क्या चीजें बढ़िया लगती हैं। I think जितना ज्यादा रेशियो होता है उतना ज्यादा कंप्रेशन हो जाएगा, although not sure about it. बाकी हाँ, पर्सनली मैं इन सेटिंग्स को यूज करता हूँ, तो ये सेट करके again I click okay. Coming back to Lexis audio editor, तुम इसमें भी नॉइज रिडक्शन और कंप्रेशन कर सकते हो, बट इसमें नॉइज प्रोफाइल चूज करने का ऑप्शन मुझे तो नहीं मिला, वो ऑटोमेटिकली हो जाता है। तो इतना सब करने के बाद हमें इस ऑडियो को थोड़ा लेवल करना पड़ेगा। सो हार्ड लिमिटर जो कि एक टाइप ऑफ कंप्रेशन ही है, उससे यूज करके इस वेव की पीक्स को गायब कर देंगे। अगेन जितनी ज्यादा अग्रेसिव सेटिंग्स उतना ज्यादा पीक्स गायब होते जाएंगे। जैसे अगर मैं इसे माइनस टेन तक ले जाता हूँ तो लाइक पीक्स बिल्कुल ही गायब हो जाएंगी, बट पर्सनली मैं इसे माइनस फोर पॉइंट फाइव जीरो से माइनस फाइव पॉइंट जीरो की रेंज में ही रखता हूँ, क्योंकि मुझे लगता है वही बेस्ट है। तो जैसे ही मैं इसे माइनस फोर पॉइंट सेवन जीरो करके ओके करूंगा, तुम देखोगे ऑडियो थोड़ी लेवल सी हो गई एंड सारे पीक्स कहीं भाग चुके हैं। ऐसे में अब हमें इसमें डालना होगा थोड़ा सा बेस एंड ट्रेबल, जिससे वॉइस सही में मैजिकल बनने वाली है। तो अगेन मुझे इसकी भी कोई उतनी खास नॉलेज तो नहीं है, तुम देख लो। मैं तो पर्सनली इस इफेक्ट्स में जाके फिल्टर ईक्यू में जाकर ऑडियो को जो भी डिफॉल्ट सेटिंग्स हैं उन्हीं में बेस बूस्ट कर देता हूँ। बट हाँ, ट्रेबल बूस्ट में ये जो लाइन है इसे हल्का सा सिक्स के ऊपर जरूर ले जाता हूँ and then simply I click okay. तुम फर्क देख सकते हो, पहले ऑडियो वेव कैसी थी एंड अब क्या मस्त यूनिफॉर्म सी दिख रही है। चेरी ऑन द केक होगा इस ऑडियो को नॉर्मलाइज करना, जिसके बाद हमारी ऑडियो की जो वॉल्यूम है वो हमेशा कंसिस्टेंट रहने वाली है। इसको भी तुम थोड़ा बहुत ऊपर नीचे तो कर ही सकते हो, बट मैं पर्सनली इसे minus zero point nine D B करके ओके कर देता हूँ and there you go. Normal audio से ट्वेंटी परसेंट ही सही ऑडियो काफी इंप्रूव हो चुकी है। लास्ट में मैं सिंपली जो फालतू पार्ट्स हैं इनको कट कर दूंगा and pro tip, background music use करोगे जो तो तुम्हारी बची हुई थोड़ी बहुत बैकग्राउंड नॉइज है वो भी भाग जाएगी एंड फाइनली ऑडियो कुछ ऐसी सुनाई देने वाली है। नाम जसीर सिंह डागर, पता नहीं बताऊंगा, पर सोन पपड़ी लेते हो जरूर है ना। अरे बिना पते के कैसे ले गया होगा, अब तो बताना ही पड़ेगा। तो एक काफी डिमांडेड वीडियो थी कि algrow ये तो बता दे ऑडियो एडिट कैसे करते हैं। I hope तुम्हें पसंद आई होगी और कुछ नया जानने और सीखने को भी मिला होगा। अगर हाँ तो वीडियो को लाइक कर देना और बताओ डे फाइव की वीडियो बनाई कि नहीं, क्योंकि डे इलेवन में कुछ कमाल ही होने वाला है।